जय हिंद दोस्तों, सैनिकों के लिए आज के प्रमुख समाचार। सबसे पहले हेडलाइंस। भविष्य में भीषण युद्ध की संभावना, जनरल नरवाने साहब ने कहा। सैनिकों का बढ़ेगा तीन परसेंट DA और लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे साहब जनरल बनने की रेस में सबसे आगे। देखिए खबरें विस्तार से। सबसे पहले जनरल नरवाने साहब ने कहा है कि भविष्य में मुझे ऐसा आशंका है कि भीषण युद्ध होगा, क्योंकि हमारे जो पड़ोसी हैं उनका नाम लिए बगैर उन्होंने कहा है कि उनके साथ लगातार सीमा विवाद, चाहे ईस्टर्न में हो चाहे नॉर्दर्न में हो, और जो प्रॉक्सी बार जो एक और पड़ोसी है, इस तरीके के जो सुगबुगाहट है, ये लोग बाज नहीं आएंगे। ये लोग, मुझे लग रहा है कि अब भविष्य में भीषण युद्ध हो सकता है। इसके लिए हमें पूरी तरीके से तैयार रहना होगा, चाहे हमारी परमाणु क्षमता हो चाहे हमारी मिसाइलें हों, इन सबको हमें मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। बात कहता हूं DA के ऊपर बहुत सारी सुगबुगाहट और चर्चा चल रही है कि कितना बढ़ेगा, लेकिन एक बॉम्बे टीवी न्यूज जो मैं आज एएनआई की खबर पढ़ रहा था उसमें लगा है कि लगभग केंद्रीय कर्मचारियों का तीन परसेंट DA बढ़ना तय है, यानी आज हम वर्तमान में इकतीस परसेंट ले रहे हैं, ये जनवरी से चौंतीस परसेंट होगा और कई केंद्रीय कर्मचारियों सैनिकों को होगा इसका लाभ। बात करते हैं जनरल साहब, जैसा जनरल नरवाने साहब का तीस अप्रैल को कार्यकाल खत्म हो रहा है और सबसे रेस यानी जो सबसे सीनियर है, जो हमारे उप सेना प्रमुख हैं लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे साहब, इस दौड़ में सबसे आगे बने बने हुए हैं, यानी भविष्य में वो हो, हो सकते हैं भारतीय थल सेना के प्रमुख यानी हमारे जनरल साहब। ये थी आज की प्रमुख खबर है। धन्यवाद।